नमस्कार मैं हूं संगीता राय पुर्वांचल एक्स्प्रेस नियूस के इस वेपोर्टल में आपका स्वागत है आईए देखते हैं हमारे समवादाता राम सकल यादो की यह विशेश रिपोर्ट आजमगड बसपास सुप्रेमा वायवती के उत्राधिकारी वब वोजन समास पार्टी के समन्वेक आकास हानन्द आज आजमगड के लाल गंस रक्षिल स्रीट पर पार्टी की प्रक्तियासी डॉक्टर इंदु चौदरी के समर्तन में गई खड़कूर में आजजित जन सभा को समबोधित करने पोचे इस दुरहन पार्टी के नेताओं और कारेकरता ने उनका मालेयरपन का भवेस्वागत किया अपने समबोधन में आखास आनंद किन ने बार्टी जनता पार्टी और सपा कांगर्जगरबंदन को निशाने पड़ लिया इस दुरहन उन्हें कहा कि जब आप किसी सरकाई नौकली का पेपर देते हैं और बाद में पेपर लीक हो जाता है तो क्या मन करता है यही करता है न कि जिसने पेपर लीक किया उसका गुदा निकाल कर जमीन में गार दें वैसे ऐसा हम तो कर नहीं सकते हैं लेकिन बाबा साहब ने जो वोट की ताकत दिया है उसको बंदू की गोली की तरह परियोग कर हम इन पर कर सकते हैं उन्होंने कहा कि बस भाई एक मिलसन है आम जंता के हित को लेकर लड़ने वाली पार्टी है पार्टी मुख्या मायावती की नीकिया सभी जानते हैं उनके शासनकाल को लोगों ने देखा हैं आज सबसे बुरा हाल युवाओं का है माबाप काफी पैसा खर्च का हमें पढ़ाते हैं इसके बाद हमारी जिम्मेदारी होती कि हम भी कमा कर माबाप वो परिवार के देखभाल करें लेकिन आज ऐसा नहीं कर सकते रोजगार नहीं मिल रहा है तो सरकार नौपी की भरती पेपर लीक होने के चलते रध होते जा रहे हैं जिसकी चलते युव भी रोजगार भूम रहे हैं ऐसा करने वालोग अब सबक सिखाने का वक्त आ गया है उन्होंने का कि भारती जन्ता पार्टी के सरकार पांच किलो रासन देने की बात कहती है क्या जन्ता ने उन्हें पांच किलो रासन के लिए चुरा था रोजगार देने के लिए अगर परिवार में किसी व्यक्ति को नौप्री देते हैं तो दो हजार पती माह मिलते थे आज एक हजार पती माह का रासन देकर सरकार को जन्ता को गुमरा कर रही है बीजेपी ने कहा कि महंगाई कम कर देंगे दो करण लोगों को हर सल रोजगार देंगे लेकिन सरकार अपने वैयदों को पुरा नहीं कर पाई बस्पा नेता ने समाजबादी पार्टी पर हमला बोलती हुए कहा कि जिस समाज ने विधान समाज चुनाओं में इन्हें एक मुफ्थ बोट डाला आज उप समाज पर अत्याज चार हो रहा है लेकि समाजबादी पार्टी के नेताओं के मुँ में आवाज नहीं निकल रही है उन्हेंने काया कि जब प्रोमोसर में आरक्षन का बिल राश्वा में आये तो सबसे पहले विरो समाजबारी पार्टी नहीं किया उनने कहा कि यह लोग वोजन समाज ही नहीं पिश्डे अरी पिशो के खिलाब भी है इनसे बड़ा देश दोही और गरदाय कोई नहीं होगा उननने कहा कि इसी तरह से कांग्रेस पार्टी के लोग भी आपके व 2010 वोट मांगने आए हैं और कहेंगे कि हम बॉजन समर्ज पार्टी के लोगों कहेंगे कि हम बॉजन समॉज के लोगो को SCST और fictional लोगों को reservation देने का काम करेंगे परनितो साथियों इस तो cursor के साथ साल में आप केंदि के सरकार में आती है तब कहां गया S.C.S.T. का विल तब कहां गया रक्षन सरकार में रहते तो बाबा साहब को भरा तरतन देने के लिए कत्रा ने होते अब जब कि आपका राजनी तक अस्तित्व खप्न होने वाला है तब आपको बोजर समाज की याद आ रही है उन्होंने काया कि इस बार कांग जिसे की बस्पाक के राशी समन्वक बस्पाक की मुखिया के बतीचे आकास आनंद की ये पहली चुनावी जन सभा थी इस चुनावी जन सभा को सुनने के लिए हजारों के संख्या में लोग कारेटर विस्तल पर तीखी दूप के बाद भी जिटे हुए थे लाल गंज 2019 में भी इस सीट पर बस्पाक का कबजा था और संगीता आजाद चुनी गई थी जोकि वर्तमान में भाजपा का दामन थाप टुकी है महिसापा के पुरुस अंसर दरोगा सरुजो भाजपा में पुरुस अंसर निलन सोरकर को मैदार में उतारा है मैं समझ सकता हूँ बहुत गर्मी है और आप बहुत देर से खड़े हैं बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं पर ये बाबा सहाब का मूव्मेंट बहुत साल पुराना है तो दिल्ली तक आवास पहुचानी बहुत जरूरी है तो साथियों ऐसा जैबीम करेंगे कि पार्लिमेंट की दिवारे हिल जाएं तो एक बार और जैबीम साथियों सबसे पहले मैं यहां मौझूद इतनी बड़ी संक्या में हमारे माताएं पहले अपना कीमपी समय निकालकर आप हमें आज यहां सुनने आई हैं तो आप सभी को मैं तेह दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं साथ ही साथ आज यहां हमारे सभी बड़े बुज़र्ग हमारे सभी भाई बेहन जो आज इतनी गत्वी में इतनी देर से हमारा इंजार कर रहे हैं हमें सुनने के लिए तो आप सभी को भी मैं तेह दिल से धन्यवाद करता हूं आज ये लोग सभा चुनावी जन्सभा को सफल बनाने के लिए हमारे सभी कमिटी सभी पार्टी के पददकारी सभी काले करता गर्ड हमारे सभी प्रत्याशी लोग जन्होंने आज इस सभा को सफल बनाने में दिन रात देख कर दी तो आप सभी को भी मैं तेह दिल से धन्यवाद करता हूं जातियों आज मैं अपने सभी संतों गुरुओं महापुर्शों को भी जिसमें खास कर महात्मा जोतिबा फूले चदपती शाहुजी महराज नैरैना गुरू पेरियार नावा सुआमी जी बाबा सहाब डॉक्टर भीम राओ अम्बेटकर जी एवं मान्यवर सहाब श्रीकाशी राम जी को नवन करता हूं साथियो इस लोग सभा के संबंद में जरूरी बात आप लोगों के वीच में रखने से पहले मैं बहुचन समाज पार्टी की राष्ट्रे अध्यार्स वे उत्यपरदेश की चारचारबार मुक्यमंत्री वे पूर्फ सांसर आदर्णिया बेहन जी के नाम से लोग प्रिये साथियो जिन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी बाम सेफ डी एस फोर वे बी एस पी के जनम दाता एवं संस्थापक मानेवर सहाब श्रीकाशी राम जी के बताए हुए रास्ते पर चलकर परम पूजे बाबा सहाब डॉक्टर बीम रावं बेटकर जी के मानफतावादी वे आत्मसंवान ए स्वाबिमान के मूवब्मेट के कारवा को अपने आजीवन त्यात तपस्या वेकड़े संघश के जरिये नई राजनिक्तिक उर्जा शक्ति वे पैचान दी है तथा उत्ते पर देश जैसे विशाल महत्तपूर राज्य में चार बार अपनी पार्टी पीए समाज के लिए एक ऐसी मिसाल बन गई है जिससे प्रेंडा लेकर करोड़ों लोग आज यहां समाज एक परिवर्दन वे आर्थिक तरक्की की तरक्की के मिशिनरी कारे से जुड़ चुके हैं इतना ही नहीं बलकि मैं खुद भी उनके इस नेतुरति से प्रभावित होकर बी को पूरा करना चाहता हूं जिनके लिए बहुजन समाज के मसीहा परमकूचे बाबा सहाब डॉक्टर भीम राओं अम्वेटकर जी ने आजीवन कड़ा संगर्ष करा है साथियोग जैसा कि अब सब जानते हैं कि लोगसभा आम चुनाव चल रहे हैं और इन लोगसभा चुनावों में दुश्मन हमारे बीच में रहकर साम दाम दंड भेग का इस्तुमाल करके हमारी पार्टी को हमारे कारेकरत्रा को अंदर से गुंगरा वेकमजोर करने की कोशि करेगा और साथियोग जेहीं नहीं दुश्मनाज की डेट में आज इतना काबिल नहीं कि आपको सामने से से आकर आप पेवार करें साथियों दुश्मन आजकल बहरूपियों कारूप लेकर एक बहरूपिय की तरह एक कारेकरता एक प्रत्याशी एक प्रत्याशी के रूप में आप लोगों को बढ़काने का काम कर सकता है इसका मतलब यह नहीं कि हर कारे करता कोई बहरूपिया या कोई दुश्मन है या हर कोई पददकारी या कोई हमारा प्रत्यार्शी दुश्मन है पर साथियों आपको इनको पहचानना बहुत जरूरी है क्योंकि यह हमें अंदर से कमजोर करने का काम करते हैं साथियों अगर कोई भी कोई भी आपको बीएसपी के इनावा किसी और पार्टी या किसी और नेता के बारे में बोले कि वो आपका हितेशी है आपको उसको वोट डालना चाहिए तो आप समझ जाएए कि आप एक अब अगर कोई अब अगर कोई कि दार्य करता कोई नेता ये बोले कि भैज आपका सही हितेशी बहुचन समाज पार्टी या बहंजी नहीं है तो बताएए कि गद्दार से बात कर रहे हो कि नहीं बताएए कोई दिरिश्द्रोई कोई गद्दार टाइक का आदमी ही होगा जो ऐसा बोलेगा कि नहीं ये ली दो अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए